सभापती महोदै, इनको हम बता रहे हैं कि जितना जल्दी इस सचाई को पचा लिजिएगा, उतना ही आपके मन को सांती मिलेगी, नहीं तो पूरा मन बिचलित रहेगा आपका, और पांचो साली सित्रा बिचलित रहेगा. निनानवे का अकड़ा बड़ा खराब होता है सभापती महोदै, लूडो, लूडो पता नहीं, गोरब गोगोई जी और बाकी लोगों ने खेला है की नहीं खेला है, लूडो खेलके निनानवे पर पहुंचते हैं, और जब साप काटता है, तो जीरो पर पहुंच जाते हैं, यही हाल है तो इसलिए जरा इनको मन की सांती को जितना जल्दी ये सांत कर ले और देश की सचाई को जितना जल्दी ये स्विकार करेंगे उतना ही इनके लिए चैन मिलेगा इनको भी चैन मिलेगा और देश को भी चैन मिलेगा और इस देश में जो नरेंदर मोदी जी ने आत का प्रयास कर दो नो पॉइंट अवाडर अब इनको डूरिंग एनी मिनिस्टर स्टेट्मेंट या स्पीच आप पॉइंट अप लिख के भी दे आप लिख के भी वेद बजट कही चल रहा है बैठिये आपको बजट समझ में आता आपको बजट में भी बता देंगे एकगो का बज़ट का भासन, बज़ट समझ में आ रहा है, तीसरे कार्ज काल का जो पहला बज़ट आया, अब इनको नहीं दिखाई पड़ रहा है, इनका एक एजेंडा रहता था, बेरोजगारी है इस देश में, रोजगार पर चर्चा नहीं हो रही है, इस पहले बज़ट में 4.1 कड और लोगों के रोजगार स्रिजन की चर्चा है, वो इनको दिखाई नहीं पड़ रहा है, वो इनको दिखाई पड़ेगा भी नहीं, चुकि मन तो इनका विचलित है, मन इनका आसांत है, तो वो कहां से दिखाई पड़ेगा इनको, अब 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 बास्ताब में हुआ क्या है कि तीसरे कार्जकाल का ये पहला बजट आया मोदी जी ने पहला बजट मोदी जी की सरकार में पेस किया और जो पहला गुगली मोदी जी ने फेका है इस बजट के माधियम से तो ये बोल्ड आउट हो चुके हैं और उसी बोल्ड आउट की छट पटा हाट में ये अप अपना भावना व्यक्त कर रहे हैं, बिध्वा बिलाप किये जा रहे हैं, और बिध्वा बिलाप करने से क्या होगा, सच्चाई यही है, कि देश के प्रधान मंतरी नरिद्न वो दीजी है, और पूर्ण पहुमत के साथ हैं, इस सच्चाई को सुक्यार करिए,